नमस्कार, वनइंडिया हिंदी में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ विवेक। देश में कोरोना संकट के बीच हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी कोरोना वैक्सीन का जायजा लेने अहमदाबाद स्थित जाइडस बायोटेक पार्क पहुंचे थे। इस दौरान PM Modi ने रिसर्च सेंटर के वैज्ञानिकों से बात की और वैक्सीन पर जरूरी जानकारियां ली। इसी दौरान एक रिपोर्ट में दावा किया गया कि अहमदाबाद से बीस किलोमीटर दूर चंगोदर इंडस्ट्रियल एरिया में स्थित बायोटेक पार्क पहुंचने के लिए PM Modi ने Zydus Cadila के चेयरमैन की कार का इस्तेमाल किया। दरअसल दैनिक समाचार पत्र दिव्य भास्कर में छपे एक समाचार लेख में दावा किया गया कि अट्ठाईस नवंबर को अपने चांगोदर दौरे के दौरान PM Modi Zydus Cadila के चेयरमैन पंकज पटेल की B M W car में पहुंचे। सोशल मीडिया पर अब चंगोदर दौरे पर जाते PM Modi का एक वीडियो वायरल भी हो रहा है। अब सवाल ये उठ रहा है कि क्या PM Modi Zydus Cadila के चेयरमैन की कार से बायोटेक पार्क पहुंचे थे? जब इस खबर का Fact Check किया गया तो पता चला ये खबर फर्जी है। सोशल मीडिया पर इस दावे के वायरल होने के बाद आखिर में सरकार को सामने आकर इस फेक न्यूज का सच बताना पड़ा। सरकार ने कहा कि यह दावा बिल्कुल फर्जी है। पी आई बी Fact Check ने ट्वीट कर इस दावे को फेक बताया है। पी आई बी ने वायरल दावे को लेकर कहा है कि दिव्य भास्कर न्यूज के एक लेख में दावा किया गया है कि PM Modi अट्ठाईस नवंबर दो हज़ार बीस को Zydus Cadila के चेयरमैन पंकज पटेल की B M W car में बैठकर चंगोदर पहुंचे थे। PM Modi के लिए उपयोग की गई कार वो गुजरात सरकार की है, ना कि Zydus Cadila की। बता दें कि PM Modi ने कोरोना वायरस वैक्सीन रिव्यू के लिए अट्ठाईस नवंबर को देश की तीन रिसर्च सेंटरों का दौरा किया था। वो पहले अहमदाबाद के जाइडस बायोटेक, फिर हैदराबाद के भारत बायोटेक और अंत में पुणे स्थित सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया पहुंचे थे। इस बीच PM Modi को लेकर ये फैलाई जा रही खबर बिल्कुल फर्जी निकली। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार।